देव सिल्पी बिश्कर्मा पूजा को लेकर रविवार को भागलपूर समें देश भर के विविन हिस्वों में बिश्कर्मा पूजा शमारों का आयोजन किया गया। इसको लेकर तमाम तरह के कलकर खाने, पावर ग्रीड, मैसनेरी पार्ट्स, इलक्रोनिक्स, आरामील, वाहनों के शोरूम समें अलगलग दुकानों में भी देव सिल्पी की विधी विधान से पूजा अर्चना की गई। इस दवरान रेलवे लोगों, शोरूम, कारखाना, विध्यूतूप केंद्रों, कार्यालियों और दुकानों को सजाया किया, जब भी कई जगों पर कारिक्रम का भी आयोजन किया गया। पार्टी के राष्टिय प्रवक्ता सेयद सहनवाज हुसेन के भागलपूर पहुंचने पर भाजपा कारेकरतों ने पुस्पगुच दे कर स्वागत किया। भागलपूर के लोगों की ओर से परधान मंत्री नरेदर मोदी और रेल मंत्री के प्रती आभार प्रकट किया। भाजपानेता ने कहा कि भागलपूर होकर राजधानी एक्सप्रेस के चलने और ठाराओ की स्विक्रती मिलना यहां के लोगों के लिए बड़ी सौगात है। जबकि इसके अलाबा भी कई महतपूरन ट्रेन की सुरुवात भागलपूर से होने वाली है। सानवाज हुजएन ने कहा कि राजधानी एक्सप्रेस के लिए भागलपूर से टिकट की बुकिंग सुरू हो रही है जो भागलपूर और आसपास के यात्रियों के लिए बड़ी राहत की बात है। मुईस दोरान भाजपानेता ने भागलपूर सांसद अजय मंडल पर निसाना साथते हुए कहा कि भागलपूर सहरवासनों को यह सौगात अजय मंडल ने नहीं बलकि परधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने दिया है। जबकि रामचरित मानस पर सिक्षा मंतरी के बिवादित बयान को लेकर पुर्व केंद्रिय मंतरी ने कहा कि सिक्षा मंतरी को इस परकार का बिवादित बयान नहीं देना चाहिए। साथ ही विपक्षी महागडवन्दन को लेकर राष्टिय परवक्ता सानवाज हुसेन ने कहा कि महागडवन्दन में महाफूट है और जद्यू एवं राजत की जोड़ी बेमेल जोड़ी है लेकिन भाजपा और जद्यू का फिर से कोई जुड़ा हो ऐसी संभावना नहीं है हम उद्दोग मंत्री रहें और उनके जो नेता हैं उनके साथ हम हम अब बिहार में हम बंडाली हैं जो कलकत्ता से आए हैं यहां कि फ्रुव सांसद है इसनाते हम भागलपुर की आवाज भागलपुर्प के लोग मेरे पास जो कोई काम बताएंगे उसको करना अब क्रीडि क्रेडिट हम मोदी जी को दे रहे हैं और कुछ लोग क्रेडिट खुद लेना चाहते हैं हम तो मोदी जी को क्रेडिट दे रहे हैं हमने एक बार दी आपको कहा है आप लोगों ने यह नहीं पूछा कि वो तो नहीं ले रहे हैं वो तो मोदी जी और रेल मंत्री का बदाई दे जिससे वाइक सवार अनियंतित होकर सड़क की नारे गिर कर अच्छेत हो गिया वहीं इसके बाद रहागीर और मौजूद ग्रामिनों ने घायल की पाचान सभोर्थाना छेतर के वन सीटी करनिवासी रंजीत पासवान के रूप में की और गटना की सूचना उसके घरवालों क जिसके बाद ग्रामिनों और परीजनों की मदद से घायल को इलाज के लिए नीजी नर्सिंग होम में भरती कराया गया वहीं बाइक सवार की गंभीर हालत को देखते हुए ड्रॉक्टरों दुआ प्रात्मिक उप्चार के बाद बहतर इलाज के लिए उसे सिली उडी रैफ कर दिया गया जहां इलाज के क्रम में शनिवार की देर रात्री घायल यूवक की मौत हो गई मृतक रंजीत पासवान के परिजनों ने बताया कि 14 सितंबर की रात्री दस वजे रंजीत पासवान अपनी बाइक से घर आ रहा था तभी वह ग्यात हैवा की चपेट में आकर ग में लोग इसे हम तो घर में थे नहीं तो मेरे वह गई अगर दोस्ते तो मौत देखे तो स्पीटर भागल में एबीसी अपने से रेफर कर दिया है तो सिल्दी गुडी लग जाने के दोरां ये पोस्ते-पोस्ते मौत हो गई सड़क दुगटना में मौत हो गई भागलपुर में डेंगू बीमारी का प्रकूप लगातार बढ़ता ही जा रहा है और इसकी चपेट में आकर सर के लगबग सभी इलाकों में लोग डेंगू का डंक जहलने को विवस हैं एक और जहां डेंगू बीमारी से बचाओ और इलाज को लेकर स्वास्त विभाग और जिलापरसासन के द्वारा अस्पतालों में जरूरी इंतिजाम करने की बात कही जा रही है वहीं रोजाना मरीजों की बढ़ती संख्या सभी के लिए चिंता और भै का कारण बनता जा रहा है जिलापरसासन और स्वास्त विभाग के पदादिकारियों के साथ चिकत्सकों के द्वारा डेंगू की चपेट में आने से बचाओ के लिए लोगों के बीच जालुकता फैलाने की बात कही जा रही है जबकि जिलातिकारि के नृदेश पर जिले के मायागनज असपताल और सदर असपताल समित सभी असपतालों में मरीजों के बेट के लावा दवा और सभी जरूरी इंतिजाम करने की सकत हिदायत भी दी गई है बता दे कि काफी संख्या में डेंगू के मरीजों का इलाज घरों पर ही किया जा रहा है लेकिन बाप जुदिस के अस्पतालों में भी काफी तादात में डेंगू परीद मरीजों का इलाज चारी है इसको लेकर सिसुरोग भी से सके डॉक्टर आसुतोस रंजन ने कहा कि डेंगू बीमारी का समय पर इलाज नहीं होने से परिसानी बढ़ सकती है इसलिए समय रहते ही चिकित्सकों से संपरक करना चाहिए और इसे बचाओ के लिए हम सभी को हर तरह से सापधानी बरतन की चरू करने वाले कपड़ों का उपयोग जरूरी है इसका मुख्य वजए बाहर गंदगी के वजए से है और लोग साफ सफाई खुद नहीं ध्यान दे रहे घर में बाहर में यह लोगों का काम है आसपास सफाई रखना और इस बार तो यह कर मुझे लगता है कि दिसंबर तक पानी के बरतन को ढखके रखे और बाहर कच्रे को ना फेके और साफ सफाई खुद से अपना घर का कॉलोनी का रूट का सफाई करें यह हमारा जिम्मेवारी है नगर निगाम प्रसासन सब लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं हम लोगों को और सतर्क होके अपनी साथ अपने क करका साफ सफाई करना बहुत जरूबी है झाल प्रसाइब कर दो आफ साफ साफ सफाई बहुत अच्छा करें जरूबी है प्रसाई जरूबी है झाल आफ झाल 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 तो आपके लिए बहुत जादा सुनिदा चले के तिकि पास नहीं नागर मल है, मार्केटिंग के लिए और रिलाक्स होने के लिए ज़रून को ज़रूर गूज करें स्पेशली ब्राइडल मेकप के लिए इन्होंने जो अरेंजमेंट्स की हैं, all the products they are using are under their professionals, so you can trust them मेरा नाम जय कुमार है, गोड़ा जिला मेरा घहर है, डियाविटी से पूरा परसान रहते थे हम, अंगरेजी दवाई खाते थे, जब खाते थे तो कम होता था फिर बढ़ जाता था, तो एक दिन हम यूट्यूब में सर्च करते करते देखते हैं, तो एक एरोई भागलपूर डॉक्टर साब दिखा है, उसमें यहां देखे, सुगर में जड़ से खतम हो जाता है, वह भी आयरवेदिक दवाई से, उसके बाद हम आएं, टीटमेंट कराएं, एक सफता कराएं, उसके बाद घढ़ गया सुगर, उसके बाद लास्ट में, दवाई तीन मैना खाने के बा 141 मेरा आया, और आज ठीक हो गया, इसलिए सब को कहाना है कि इनको भी डियाविटी प्रेसेट नहीं हुआ आकर यहां दिखाएं, इसके बाद खिर से हम जांच कराएं, तो 141 रिपोर्ट आया, पिछले कुछ मैनों से भागलपुर में लगातार पड़ रही चोरी की घटना से लोगों में भाय का माहौल है, और अक्सर कहीं न कहीं से मोटर साइकिल, साइकिल, इरिक्सा साहित सुने घरों में चोरी की घटनाएं सामने आती रहती है, ताजा मामला ललमटिया उपी थान कर दी गई, इस दोरान चोर ने लोगों से रहम की घुहार भी लगाई, जिसके बाद डीजे गोदाम मालिक ने इसकी सूचना ललमटिया पुलीस को दी, लोगों ने रंगे हाथ दबोच लिया और वह मौजूद लोगों के द्वारा हाथ पर बांद कर चोर की जम कर पिटा कर दी गई, इस दोरान चोर ने लोगों से रहम की घुहार भी लगाई, जिसके बाद डीजे गोदाम मालिक ने इसकी सूचना ललमटिया थाना की पुलीस टीम ने काफी मशक्कत के बाद चोर को भील से निकाल कर हिरासत में ले लिया और थाना ले जाकर पूछताद सुरू कर दी, इधर नातनगर के बिलाल रोल के निवासी गोदाम मालिक विजय साका कहना है कि रामतुलापूर में उसकी डीजे की गोदाम है और एक दो दिन पर गेट फांद कर चूर उसके गोदाम के अंदर प्रवेस कर गिया कर दो कर दोदा कर दो लाओ कर दो बिलागल में जया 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 एक बात्र भीजे घसके बांद कर दो दो